चलिए जी, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कंप्लीट mca syllabus. आज का वीडियो हर एक उस बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि फ्यूचर में mca करने वाला है। अच्छा, ये वीडियो कॉमर्स वाले बच्चे भी देख सकते हैं, ये वीडियो आर्ट्स वाले बच्चे भी देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे आप में से बच्चों को ऐसा लगता है या फिर कुछ टाइम से लगने लगा है कि सर आईटी सेक्टर ही हमारे लिए है, सबसे ज्यादा ग्रोथ के अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो आईटी सेक्टर में सबसे ज्यादा हैं। तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड आपके है कि mca course क्या मैं कर सकता हूं क्या नहीं। ये जो कंफ्यूजन है ना, आज के वीडियो के बाद दूर हो जाएगा। कंप्लीट ओवरव्यू बताने वाला हूं आ, कि mca किन बच्चों को करना चाहिए और इफ इन केस मन बना लिया है तो क्या एक्चुअल में पढ़ाया जाएगा, क्या आप उसके कोप अप डील कर सकते हैं या नहीं, वो सारी गुत्थी आज के वीडियो में आ, खुलने वाली है। तो शुरुआत से लेकर एंड तक वीडियो देखना है। कोशिश करूंगा लेस देन 15 मिनट्स का ये वीडियो हो, लेकिन हर एक चीज आप तक मैं पहुंचा सकूं जो कि मैंने सोची है पहुंचाने की, ताकि क्लियरिटी आ जाए कि एक्चुअल में mca syllabus या mca course हमारे लिए है या नहीं। चलिए सबसे पहले mca का कोर्स का स्ट्रक्चर हम डिस्कस कर लेते हैं। कई बच्चों को ये कंफ्यूजन है कि सर mca में एक्चुअल में चीजें क्या होती है, क्योंकि आपने बीकॉम कर रखा है, बीटेक कर रखा है, बीबीए कर रखा है, बीए कोर्सेज वगैरह कर रखे हैं, तो वहां का जो सिलेबस है, वहां का जो टीचिंग स्टाइल है कॉलेजेस वगैरह का, कंप्लीटली डिफर करेगा जब आप mca जैसे टेक्निकल प्रोफेशनल कोर्सेज करने जाएंगे। अच्छा, ये एक प्रोफेशनल कोर्स है प्लस ये एक टेक्निकल कोर्स है। अब सबसे पहले कंफ्यूजन है कि सर ये mca होता कितने साल का है। बहुत कंफ्यूजन है, सिंपल सी बात यह है क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस में, प्राइवेट कॉलेजेस की अगर आप बात करेंगे तो वहां पर 2 साल का है और कई जो बड़े बड़े नाम है एनआईटी वगैरह में ये 3 साल का है। तो देखिए ये सोलली डिपेंड कर रहा है आज के टाइम में कि कॉलेज कितने साल का ये दे रहे हैं। अच्छा, कई कॉलेजेस ने एक क्राइटेरिया कर रखा है कि अगर आप नॉन आईटी बैकग्राउंड के हैं, कॉमर्स वाले हैं, आर्ट्स वाले हैं, अगर आपने मैथ नहीं पढ़ी है इलेवन ट्वेल्थ में या फिर आईटी बैकग्राउंड नहीं है ग्रेजुएशन में आपका, तो आपके लिए 3 साल का होगा। अगर आपने बीसीए वगैरह कर रखा है, एक्चुअल में बीसीए जानते हैं इसका छोटा भाई mca का, तो उन बच्चों के लिए सिर्फ ये 2 साल का है, या फिर इलेवन ट्वेल्थ में मैथ थी या फिर आईटी बैकग्राउंड था आपका, तो उनके लिए 2 साल का है। तो बहुत कंफ्यूजन है इसको लेकर। कंफ्यूजन कैसे दूर हो पाएगी? एक ही तरीका है, जिस कॉलेज में आप जा रहे हैं, सोच रहे हैं एडमिशन लेने की, कॉल करके पता करो, विजिट करके पता करो कि सर आपके कॉलेज में mca कितने साल का है, मेरा ये बैकग्राउंड है, मैंने ये कोर्सेज कर रखे हैं, तो मेरे लिए कितने ड्यूरेशन का ये कोर्स पड़ेगा। आने वाले टाइम में ना ज़्यादातर मेरी ये प्रिडिक्शन है, सारे ही कॉलेजेस चाहे बड़े हों या छोटे हों 2 साल का ये कर देंगे। मेन रीज़न ये है, 3 साल का देखकर बहुत सारे बच्चे डर रहे हैं।
बहुत सारे बच्चे जो कॉमर्स और आर्ट्स वाले, साइंस वाले, इनफैक्ट बहुत सारे बच्चे मैं देख रहा हूँ बीसीए वाले, ये सोच रहे हैं यार तीन साल वेस्ट करने से बढ़िया है एमबीए कर लेते हैं आईटी से, राइट। तो उस सिनारियो को देखते हुए ये दो साल का ही होने वाला है और दो साल का परफेक्ट टाइम है मास्टर डिग्री को प्रोवाइड कराने का इंडिया में, क्योंकि तीन साल कोई वेस्ट नहीं करना चाहता, कितना भी अच्छा कोई कोर्स हो। ठीक है बच्चा। अच्छा, यहाँ पर कोर सब्जेक्ट होते हैं। कोर मतलब होता है कंपलसरी सब्जेक्ट, पढ़ने ही पढ़ने, वहां पर कोई बहानेबाजी नहीं चलती है। फिर आता है इलेक्टिव, मतलब ऑप्शनल सब्जेक्ट आते हैं। ये ज्यादातर आते हैं आपके सेकेंड ईयर से, फर्स्ट ईयर में तो ज्यादातर कोर सब्जेक्ट रहते हैं, सेकेंड ईयर से आते हैं इलेक्टिव्स, मतलब छह सब्जेक्ट होंगे हर सेम में आपके, तो उसमें फोर्थ और फिफ्थ में इलेक्टिव हो जाएगा। इलेक्टिव मतलब तीन चार आपके पास ऑप्शन होंगे, उसमें से एक आपको सेलेक्ट करना होता है। ठीक है बच्चा। प्रैक्टिकल वर्क या इसको हम बोलते हैं लैब वर्क, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है बीसीए और MCA कोर्सेज को लेकर, और सबसे फोकस ना यही करना होता है, क्योंकि क्लासरूम में तो आपको जानते हैं कितना फोकस आप करते हैं और कर पाते हैं। लेक्चर्स अगर अच्छे मिल गए, लेक्चरर अगर अच्छे मिल गए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिफ्टी परसेंट चीजें ऊपर से ही जाती है। इसलिए एक्चुअल में हम सीखते हैं खुद कर कर लैब के थ्रू। ठीक है बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट होते ही होते हैं, अब ये अलग बात है कि आप कॉपी कर रहे हो और खुद की मेहनत से बना रहे हो। फिर आता है सेमिनार, जो कि आपको अटेंड करने ही करने पड़ते हैं। वर्कशॉप्स होती है जो कि आपको अटेंड करनी ही करनी पड़ती है। सेवेंटी परसेंट अटेंडेंस का क्राइटेरिया हर कॉलेजेस मेंटेन करता है। कोई भी प्रोफेशनल कोर्सेज करने जा रहे हो तो ये सोच समझ के करिएगा। और एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है, कर दूं मैं, अगर आप कोई भी टेक्निकल कोर्स है जैसे कि एमसीए कर रहे हो तो प्लीज विनम्र आपसे निवेदन है कि रेगुलर मोड से करें। कभी भी ऐसे कोर्सेज डिस्टेंस के थ्रू, डिस्टेंस पे जो नाम सबसे बड़ा है उसका नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन प्लीज ऐसी जगहों से करना अवॉइड करें, क्योंकि टेक्निकल कोर्सेज का तभी मजा है, तभी वैल्यू है, तभी कुछ वर्थ इट है जब आप उसको रेगुलर मोड से रोज जाकर कैंपस का मजा लें, आप फैकल्टी की हेल्प लें, एनवायरनमेंट को एंजॉय करें। एक्चुअल में जो पर्सनैलिटी ग्रो होती है ना, वो रेगुलर कॉलेजेस जाकर ही होती है। तो प्लीज़ एमसीए जैसा टेक्निकल कोर्स डिस्टेंस से ऑनलाइन करने की ना सोचें, रेगुलर जाइए, माहौल अच्छा है, एनवायरनमेंट अच्छा है आज के टाइम में, तो प्लीज़ मज़ा लीजिए लाइफ का। आगे बढ़ते हैं, चलिए बच्चा अब आते हैं थोड़ा सब्जेक्ट की नॉलेज ले लेते हैं कि यार अब मैं थोड़ा डराना चालू करूंगा आपको कि कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। सबसे पहले तो बात यह है कि <clears throat> आईटी बैकग्राउंड में हमें कैरियर बनाना है, तो आपको एक मोटा मोटा आइडिया होना चाहिए कि यार प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आएगी, मैथमेटिक्स आएगी, जी हाँ, और ठीक ठाक लेवल की आएगी। तो इसलिए बोला जाता है कि यार मैथ्स होना इलेवन ट्वेल्थ में बहुत अच्छी बात है, ग्रेजुएशन में मैथमेटिक्स होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर आपको डर नहीं लगेगा फिर एमसीए पढ़ते वक्त। अगर मैथमेटिक्स में आपके डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, एडवांस मैथमेटिक्स जब आती है, अगर वीक है तो क्या करें? सबसे पहला है फैकल्टी के कांटेक्ट में रहो, दूसरा है जिन बच्चों की मैथ अच्छी है उनके कांटेक्ट में रहो, तीसरा है जब ये दो वर्क नहीं करे तो कोचिंग लो, कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करो। और देखिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। अगर आप छः से सात लाख रुपए जो कि एवरेज फीस है किसी भी अच्छे एमसीए कॉलेजेस की, इतने पैसे लगा रहे हो, थोड़ा सा मेहनत कर लो बच्चा प्लीज़, क्योंकि इतने पैसे जब लगा रहे हो तो मेहनत तो बनती है, राइट। और कम से कम जो कॉलेज में पढ़ाया जाता है उसको घर आके देखना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तब जाकर अच्छा प्लेसमेंट मिल पाता है। अच्छा, प्लेसमेंट का क्राइटेरिया मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ। प्लेसमेंट सिर्फ अच्छा कॉलेज ज्वाइन कर कर नहीं लगती है जी, प्लेसमेंट के लिए अच्छा रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है। And by the record I mean कैसे आप एमसीए में परफॉर्म कर रहे हो, आपकी सीजीपीए राइट परसेंटेज जिनको सिंपल टर्म में बोलते हैं 6.5 या 7 के अबव होती है तब जाकर अच्छी प्लेसमेंट मिलती है। तो अच्छा रिकॉर्ड मेंटेन करें, फर्स्ट ईयर में मजे मस्ती ना करें, स्पेसिफिकली फोकस कर कर अच्छे परसेंटेज ऑफ मार्क्स के साथ जाइए, अच्छा प्लेसमेंट लीजिए। अगर आप नॉन आईटी बैकग्राउंड से हैं, नॉन मैथ बैकग्राउंड से हैं, बीसीए आपका बैकग्राउंड नहीं था, फर्स्ट ईयर बहुत टफ लगने वाला है जी, तो वहां पर पहले से ही तैयार रहिए, मेरी बात सुनकर या किसी और की बात सुनकर कि मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, डर लगेगा, 50% बातें ऊपर से जाने वाली है, तो आपको अलग से फोकस करना है, एम्फेसिस करना है। जिन बातों के, जिन बच्चों के बातें समझ में आ रही है उनके साथ कांटेक्ट में रहना है, कोचिंग वगैरह ले सकते हैं, जिन भी सब्जेक्ट को 100% ऊपर से जा रहा है उनकी आप कोचिंग ले सकते हैं। तो फर्स्ट ईयर में दिक्कत आती है, स्पेसिफिकली फर्स्ट सेम में बहुत दिक्कत आती है। सेकेंड ईयर से आप लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाती है, आप लड़ने को तैयार हो जाते हैं, आपको पता हो जाता है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये चीजें हैं, इसको मुझे ऐसे डील करना है। लेकिन फर्स्ट सेम बहुत ज्यादा टफ रहने वाला है, किसी भी बैकग्राउंड से आप बिलोंग करते हो। इज दैट मेक सेंस बच्चा? चलिए देखिए, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग विद सी, अब सी, सी प्लस प्लस, जावा वगैरह ये तो फंडामेंटल्स हैं, ये नहीं आएगी तो क्या आएगा जी, राइट। जो भी आप थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ते हैं जो थोड़ा सा प्रैक्टिकल इन नेचर का है, होता क्या है उसको थ्योरेटिकल फॉर्म में पढ़ाया जाता है और फिर उसका लैब वर्क होता है, उसका ही प्रैक्टिकल होता है। मैंने बीसीए का जब सिलेबस बताया था तब भी यही बात आपको रिपीट करी थी कि जो भी टेक्निकल या आईटी फील्ड में जो भी कोर्सेज होते हैं उनको थ्योरेटिकल भी पढ़ाया जाता है और लैब वर्क में प्रैक्टिकल एस्पेक्ट भी, कि एक्चुअल में यार वो चीज़ें होती कैसे है, वो चीज़ें सिखानी जरूरी है ना, यस और नो। डिस्क्रीट मैथमेटिकल स्ट्रक्चर, मैथमेटिक यहाँ पर एडवांस लेवल की है, advance by the mean eleven twelfth level है, आप कोई साइंटिस्ट या फिजिशियस्ट नहीं बनना है तो इलेवन ट्वेल्थ लेवल की, लेकिन अच्छे लेवल की, तो आपको कैलकुलेटिव पावर अच्छी स्ट्रांग होनी चाहिए। Database management system, Unix and shell programming, software engineering and TQM, right. तो ये बेसिक चीजें हैं, ये चीजें आपको सिखाई जाएगी और यही चीजें सीखने में मजा भी है, क्योंकि फ्यूचर इन्हीं चीजों का है ना। आपको सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज दी जाएगी ऐसे ये होता है, ऐसे ये होता है, और एक्चुअल में जब आप जाओगे तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा ना। तो टेक्निकल कोर्सेज को जितना हो सके ना रियल लाइफ जो चीजें होती हैं एक्चुअल में जो जॉब में होती हैं उसके अकॉर्डिंग फ्रेम करा जाता है, उसके अकॉर्डिंग मॉड्यूल करा जाता है, बनाया जाता है। आ, तो डर लगना एक ऑब्वियस सी चीज है।
Operational research and optimization technique हो गया, एडवांस डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, ऑपरेशनल रिसर्च हो गया, न्यूमेरिकल एंड साइंटिफिक कंप्यूटिंग हो गया। ये कोर सब्जेक्ट है, ये कोर सब्जेक्ट है। कोशिश करी है मैंने सारे ही वो कोर सब्जेक्ट ले लिए हैं जो कि आपको पढ़ाए ही पढ़ाए जाते हैं। हर यूनिवर्सिटीज का सिलेबस थोड़ा बहुत डिफर हो सकता है, फर्स्ट सेम की चीज़ें सेकंड सेम में हो सकती है कई जगह, कई जगह सेकंड सेम की फर्स्ट सेम में हो सकती है, लेकिन इन टोटल ये जो कोर सब्जेक्ट हैं ज़्यादातर हर यूनिवर्सिटीज़ में रहते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम है, सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है। अच्छा, यहाँ पर मैनेजमेंट के कई सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि एक सर्टेन लेवल पे पहुंचने के बाद मैनेजेरियल लीडरशिप क्वालिटी आप में होनी चाहिए ताकि आप खुद के साथ साथ टीम को भी हैंडल कर सकें, टीम को भी मैनेज कर सकें, सुपरवाइज कर सकें, एडमिनिस्ट्रेटिव कर सकें। तो ये सारी चीज़ें भी आपको क्लियर होनी चाहिए। Multimedia technology, advance computer architecture वगैरह आपको पढ़ाया जाता है। देखिए, बीसीए का अगर आपका बैकग्राउंड है तो आप 50% चीज़ें इनमें से जानते हैं, तो आपके लिए ईजी रहने वाला है। नॉन आईटी वालों के लिए जैसे मैंने बताया टफ रहने वाला है, लेकिन मेहनत से कोई भी चीज़ टफ ज़्यादा समय तक रहती नहीं है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, मेहनत से कोई भी चीज़ ज़्यादा समय तक टफ नहीं रहती है। तो अगर आपने पहले ही सोच लिया है कि यार मैं नॉन आईटी वाला हूँ, आईटी के कोर्स कर रहा हूँ, दिक्कत होगी, तो सबसे पहला सबसे बेटर रियलाइजेशन यही है कि एक्सेप्ट कर लेना कि दिक्कत होगी। तो जब दिक्कत होती है तो आप डरोगे नहीं, आप इसका सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंडसेट पे जाओगे। नहीं तो कई बच्चे क्या सोचते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस में जाते हैं, आईटी तो है, कंप्यूटर में सब कुछ अवेलेबल है, चैट जीपीटी में सब कुछ अवेलेबल है, पढ़ लेंगे। ना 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 ना, ये गलती मत करना। अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है आईटी वगैरह में, मेहनत करने को तैयार नहीं हो, तो प्लीज ऐसे टिपिकल आईटी रिलेटेड कोर्सेज से दूर रहिए। बहुत सारे ऐसे मेरे स्टूडेंट हैं जो इस ओवर कॉन्फिडेंस में गए थे और एमसीए में चार साल हो गए हैं, एमसीए क्लियर नहीं हो रहा है उनसे, बैक पे बैक है, बैक पे बैक है। तो आप ऐसे स्टूडेंट को जानते हैं तो आप टैग भी कर सकते हैं, उनका नाम भी लिख सकते हैं, या फिर अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं तो अपने छोटे भाई बहनों के लिए थोड़ा सा गाइड करो उनको कि भैया पढ़ लो थोड़ा थोड़ा अच्छे नंबर से पास हो जाओ, ताकि दो साल का एमसीए चार साल में ना हो, पाँच साल में ना हो, राइट। तो बच्चा देखिए, हर आपके जो भी सैम रहेंगे, सैम अगर मतलब दो साल का होता है तो ऑब्वियसली चीज़ है चार होंगे, तीन साल का अगर आपका एमसीए रहेगा तो छह सेमेस्टर होंगे, नियर अबाउट आपके छह सब्जेक्ट के नियर अबाउट होंगे, राइट, जिसमें से आ, तीन के नियर अबाउट थ्योरेटिकल एस्पेक्ट के, तीन के नियर अबाउट आपके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट होंगे, तीन थ्योरेटिकल तीन प्रैक्टिकल, और जो भी प्रैक्टिकल नेचर के होंगे उनकी थ्योरी भी आपको पढ़ाई जाएगी और उनका प्रैक्टिकल होगा। तो नियर अबाउट कम से कम दो तो आपके हर सेम में लैब वर्क होंगे ही होंगे। ज्यादातर कॉलेजेस में मैंने ये फ्रेमवर्क देखा है कि कहीं ना कहीं हर सेम में छह सब्जेक्ट और कम से कम दो लैब वर्क आपके होते हैं। रिपोर्ट सबमिशन वगैरह या आपके असाइनमेंट वगैरह थोड़ा बहुत हर फ्रेम में चलता है, हर कॉलेजेस में डिफर होता है। आपको इंडिविजुअल प्रोजेक्ट भी मिल सकते हैं, ग्रुप प्रोजेक्ट भी मिल सकते हैं, जिसमें आपको ध्यान देना है, राइट बच्चा। तो ये फ्रेमवर्क रहता है। जैसे मैंने बताया फर्स्ट सेम में आपको दिक्कत आ सकती है, सेकंड सेम से या फिर सेकंड ईयर से आपको लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाती है। अच्छा, दो तीन चीजें मैं आपको बताता चलूँ ना। एक इलेक्टिव सब्जेक्ट के बारे में मैं बात कर रहा था, तो इलेक्टिव ये डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट है बच्चा। सेकेंड ईयर से या फिर आ, कई जगह थर्ड सेम आप इसको बोलते हैं, वहां से इलेक्टिव देना ऑफर हो जाते हैं। इलेक्टिव लेने कैसे हैं बच्चा? वो इलेक्टिव लेने हैं जिनमें आपको लगता है कि यार मेरा पैशन है, मेरा इंटरेस्ट है। प्लीज ऐसे इलेक्टिव मत लीजिए जो आपको टफ लगते हैं या आपको लगता है कि यार ये मैं नहीं कर पाऊंगा, इसमें मेरा इतना इंटरेस्ट नहीं है, चाहे वो कितने ही पॉपुलर क्यों ना हो। प्लीज राइट, इंटरेस्ट होना उस फील्ड में, उस स्पेशलाइजेशन में जो आप लेने जा रहे हैं बहुत जरूरी है। Advance database management, operational research, numerical and scientific computing, distributed system, data analysis, cyber security, machine learning, cloud computing, MIS, software management, system management, organisational behaviour, multimedia. तो अलग अलग आपको इलेक्टिव्स मिलते हैं जिसमें से आपको वो इलेक्टिव्स लेना है जिसमें आप सबसे ज्यादा कंफर्टेबल हैं, सबसे ज्यादा आपको लगता है कि यार मैं एंगेज हो पाऊंगा, मेरी स्ट्रेंथ को ये इलेक्टिव मैच करते हैं। एक और चीज है, बहुत सारे टीचर्स ये बताना भूल जाते हैं कि यहाँ पर स्पेशलाइजेशन भी आपको ऑफर करी जाती हैं। आजकल ज्यादातर कॉलेजेस आपको स्पेशलाइजेशन ऑफर करते हैं सेकेंड ईयर ऑफ MCA से। तो देखिए स्पेशलाइजेशन में डाटा माइनिंग है जिसको डाटा साइंस बोला जाता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, आर्टिफिशियल है, intelligence, AI, machine learning, wireless and mobile network है, डाटा साइंस है, digital marketing, cloud computing, software development, cyber security. Different different colleges different different specialization आपको ऑफर कर रहे हैं। तो अगेन वो स्पेशलाइजेशन लेनी है जिसमें आपका जनरल क्यूरियोसिटी है, इंटरेस्ट है। अगर इंटरेस्ट नहीं भी है, क्योंकि इंटरेस्ट तभी होगा जब उसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज होगी, नॉलेज है तो बहुत अच्छी चीज है, नहीं है तो जिस भी फील्ड में सबसे ज्यादा क्यूरियोसिटी हो ना, एक फ्रेमवर्क बता रहा हूं, एक तरीका बता रहा हूं स्पेशलाइजेशन को चूज करने का। अगर आपको उसकी बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, कौन सी वो चीज है जिसमें आपकी सबसे ज्यादा क्यूरियोसिटी है, अगर जिस चीज में हमारी क्यूरियोसिटी होती है ना तो उसके बारे में जानना हमें पसंद होता है। तो इसमें से जो भी फील्ड आपको सबसे ज्यादा पसंद, आपको लगता है यार साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट मैं बन सकता हूँ, चूज करिए। सॉफ्टवेयर में मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, सॉफ्टवेयर चूज करिए। या डिजिटल मार्केटिंग बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, मेरा थोड़ा बहुत इंटरेस्ट भी है, ये चूज़ करिए। सर अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का समय है, तो क्यों ना मैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चूज़ कर लूँ, तो आप ये चूज़ कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर स्पेशलाइजेशन डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस आपको ऑफर करते हैं। आपको मेक श्योर करना है कि आपका कॉलेज कौन सी स्पेशलाइजेशन ऑफर कर रहा है, वो आपको चूज करनी है। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? आप में से जितने भी बच्चे MCA कर रहे हैं, already first year second year में हैं, प्लीज अपने छोटे भाई बहनों को इस वीडियो के थ्रू गाइड करिए। कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करिए उनके साथ, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे ये नहीं जानते हैं कि MCA कितने सारे बच्चे करने जा रहे हैं। नॉन IT background के हैं, नॉन मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के हैं, बीकॉम वाले बच्चे हैं, बीए वाले बच्चे हैं, जिनको कुछ भी नहीं पता है।
कुछ भी नहीं पता है। और मेरे ये वीडियो से ज़्यादा ना आपका कमेंट मैटर करेगा, क्योंकि आप वो चीज़ें एक्सपीरियंस कर रहे हैं। सबसे पहले तो कॉलेज का नाम अपना बताइएगा कि मैं इस कॉलेज से MCA कर रहा हूँ और मेरा ये एक्सपीरियंस है। बहुत लाखों बच्चों को हेल्प मिलेगी बच्चा, और आप जिस लेवल की हेल्प कर रहे हो ना, आप वो रियलाइज़ नहीं कर पाओगे, कहीं ना कहीं आपके फ्यूचर में उसका आपको रिजल्ट दिखेगा। आप जो भी करोगे ना वो आपका फ्रूटफुल हो जाएगा, वो आपका सफल होने लगेगा, क्योंकि ये आप कहीं ना कहीं अनइंटेंशनली हेल्प कर दोगे उन लाखों बच्चों की इस वीडियो के थ्रू, क्योंकि मुझे पता है ये वीडियो बहुत सारे बच्चों तक जाने वाला है और अगर वो सारे बच्चों को अगर आपकी हेल्प मिल जाती है तो इससे बेटर कोई चीज़ नहीं है। मैं अपना एक परसेंटेज हेल्प कर सकता हूँ और कर रहा हूँ पिछले पाँच साल से। मैं चाहता हूँ आप भी एक इनिशिएटिव लें कि अपने छोटे भाई बहन जो MCA करने जा रहे हैं या चाहते हैं फ्यूचर में करना, उनको आप भी हेल्प करें। तो इस कमेंट बॉक्स के नीचे एक मीडियम सोच के, एक ब्लॉग का जरिया सोचकर प्लीज़ कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें कि मैं इस कॉलेज से MCA कर रहा हूँ, मेरा ये एक्सपीरियंस था। बहुत हेल्प मिलने वाली है उन बच्चों को जो कि IT field में अपना करियर बनाने हैं, राइट। तो this is it. कोशिश थी मेरी कि MCA का जो रियलिटी है आपके सामने रखूं, जो चीज़ें होती हैं एक्चुअल में वो चीज़ें आपके सामने रखूं। कोई फैंसी हमने बातें नहीं करी है, कोई मैं इन डेप्थ नहीं गया हूं, हर टॉपिक के बारे में मैंने समझाया नहीं है ताकि आपको और ज़्यादा डर हो जाए, और ना ही ज़रूरत है क्योंकि ऑलमोस्ट आप क्लूलेस हैं इस फील्ड के बारे में। तो अब मैं कितना ही इन डेप्थ चले जाऊं इस टॉपिक के बारे में आपको आइडिया नहीं होगा, फालतू वीडियो ज़्यादा बड़ा और बोरिंग होता जाएगा, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप एडमिशन लेंगे, जब face to face directly interact करेंगे टीचर्स से, हो सकता है मैं बहुत अच्छा आपको समझाऊं और आपको बहुत ही बोरिंग फैकल्टी मिल जाए, तो आपका वैसे ही MCA से मन थोड़ा सा ख़त्म हो जाए या कम हो जाए, वो मैं नहीं चाहता हूं, राइट। तो कॉलेजेस बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, please choose a good MCA colleges. बहुत ही शानदार कॉलेजेस अवेलेबल हैं इंडिया में। टाइम लीजिए MCA करने में, बहुत जल्दबाजी मत करिए, बहुत जल्दबाजी मत करिए। MCA अच्छे एंट्रेंस के थ्रू, चाहे वो निमसेप्ट वगैरह हो, अलग अलग इंस्टीट्यूट के स्पेसिफिक एंट्रेंस हो, वो देकर अच्छे कॉलेज से हमें MCA करना है। जैसे कि एमबीए आप लाइफ में एक बार ही करते हो ना, MCA भी लाइफ में एक बार करते हो, रेगुलर से करो और अच्छे कॉलेज से करो, फिर देखो लाइफ में सक्सेस मिलना गारंटेड है, राइट बच्चा। चलिए, ये था आज का वीडियो। एक छोटा सा अनाउंसमेंट है आप तक मैं पहुंचाना चाहता हूं। अगर आप ऐसे बच्चे हैं जिनको लगता है कि सर सिर्फ पढ़ाई की नॉलेज लेकर हम लाइफ में सक्सेसफुल नहीं बन सकते, पढ़ाई के अलावा भी बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट है जो कि हमें सीखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो माइंडसेट के बारे में हो, चाहे वो अच्छी हैबिट्स के बारे में हो, चाहे खुद की पर्सनैलिटी के बारे में हो, कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में हो, बिहेवियर को नेगेटिव से पॉजिटिव में कन्वर्ट करना हो, या फिर सक्सेस के बारे में जानना हो कि एक्चुअल में पढ़ाई के अलावा भी वो कौन से एस्पेक्ट हैं जो हमें लाइफ में ओवरऑल ग्रो करते हैं, ग्रोथ माइंडसेट कैसे डेवलप करना है, वो सारी चीज़ें मैं अपने कोर्सेज के थ्रू सिखाता हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरी वेबसाइट का। वहाँ से आप पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जैसे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी लाइफ में चेंजेस देख सकते हैं फ्रॉम डे वन से ही। तो अगर आप इस साइड में थोड़े भी इंटरेस्टेड रहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप मेरी वेबसाइट को चेक कर सकते हैं। तो ये था छोटा सा अनाउंसमेंट। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. Video को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये शेयरिंग वाला काम किसी की लाइफ को चेंज कर सकता है। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.